नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
राजस्थान के सीकर में स्थित खाटू श्याम जी में बाबा श्याम का वार्षिक फाल्गुन मेला 11 मार्च से शुरू हो गया है। मुख्य मेला एकादशी पर 21 मार्च को भरेगा। मंदिर कमेटी का अनुमान है कि 11 दिन चलने वाले मेले में 25 लाख से ज्यादा श्रद्धालु बाबा श्याम के दर्शनों के लिए पहुंचेंगे। मेले में राजस्थान के अलावा हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल, गुजरात सहित देश भर से श्रद्धालु धोख लगाने, माथा टेकने आते हैं। दशमी और एकादशी के दिन सबसे ज्यादा भक्त बाबा के दरबार में पहुंचते हैं। बाबा श्याम की एक झलक पाने के लिए तेज धूप और कई बार बारिश के बावजूद 6 से 8 घंटे कतार में लगे रहते हैं। इस बार बाबा के भक्तों को धूप और बारिश से बचाने के लिए विशेष इंतजाम किए हैं। लखदातार ग्राउंड में 40 करोड़ से 75 फीट का पक्का डोम बनाया है। वाटर कूलर लगाए हैं। 100 से ज्यादा टॉयलेट बनाए गए हैं। मंदिर कमेटी की ओर से इस बार दिव्यांगों और बुजुर्गों के लिए दर्शनों की अलग से व्यवस्था की गई है। मंदिर से करीब 250 मीटर की दूरी पर लाला मंगेराम धर्मशाला के पास से एक ही अलग लाइन लगाई गई है। व्हील चेयर पर दिव्यांगों को इसी लाइन से मंदिर तक दर्शन कराने ले जा सकेंगे। बाबा श्याम के मंदिर को फूलों से सजाया जा रहा है। दरबार और मंदिर को सजाने के लिए 105 बंगाली कारीगर जुटे हुए हैं। 14 मार्च तक सजावट पूरी कर ली जाएगी। मेले के दौरान बाबा श्याम का श्रृंगार प्रतिदिन दिल्ली के सतरंगी फूलों से किया जाएगा। मंदिर को भी सजाने का काम चल रहा है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।